फ्रेंड्स आपको याद होगा पिछले बर्स हम यहाँ 5G रोल आउट के लिए इखटा हुए थे उस आइतिहासिक कारकम के बाद पुरी दुनिया भारत को हैरत भरी नजरों से देख रही थी आखिर भारत में दुनिया का सबसे 5G, फास 5G रोल आउट हुआ था है लेकिन हम उस सभरता के बाद भी रुके नहीं हमने 5G को भारत के हर नागरित तक पहुचाने का काम शुरू किया यानि हम रोल आउट स्टेज से रीचाउट स्टेज तक पहुचे सात्यों 5G लौँच के एक साल के भीतर ही भारत में करीब चार लाख 5G बेस स्टेशन्स बन गए हैं इनसे देश के 97 परसंट शहरों और 80 परसंट से ज़्यादव पॉपलेशन को कवर किया जा रहा है भारत में हैं पिछले एक बर्ष में हैं मेडियन मोबाइल broadband उसकी स्पीड करीब करीब तीन गुना बढ़ गई है mobile broadband speed के मामले में भारत एक समय था 118 से हम वहाँ पर अचके पड़े थे आज 43 थर्ड पोजिशन पर पहुँच गए हैं हम ना सिर्फ भारत में तेजी से 5G का विस्तार कर रहे हैं बलकि सिक्स जी के खेत्र में भी लीडर बनने की दिशा में बढ़ रहे हैं हमार यह तू जी के समय क्या हुआ था शाज नहीं पीडी को पता नहीं होगा लेकिन मैं इसका वणन नहीं करूंगा वणना सहाँ मिडिया वाले उससी बात को पकड़ेंगे और किसी चीज को बताएंगे नहीं लेकिन यह जरूर कहूंगा कि हमारे काल हन में फोर जी का विस्तार हुआ लेकिन एक दाग भी नहीं लगा है मुझे विश्वास है कब 6G में भारत दुनिया को लीड करेगा और साथियों इंटरनेट कनेक्टिविटी और स्पीड में सुधार सिर्फ रैंकिंग और नंबर से ही नहीं होते हैं इंटरनेट कनेक्टिविटी और स्पीड में सुधार इज अब लिविंग को भी बढ़ा देते हैं जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो स्टूडेंट को अपने टीचर से ऑनलाइन कनेक्ट होने में और आसानी हो जाती है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो अपने डॉक्टर से तेली मेडिसिन के लिए कनेक करते वक मरीज को seamless experience होता है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती है तो टूरिज को किसी location तलासने के लिए मैप का सितमाल करने की परीषान नहीं आती है जब इंटरनेट स्पीड बढ़ती हैं तो किसान और आसानी से खेती की नई टेक्निक को सीख पाता है, समझ पाता है connectivity की स्पीड और availability, social और economy दोनों ही रुप से बड़ा परिवर्तन करते हैं